कांग्रेस नेता rahul gandhi ने कल हैदराबाद के बाहरी इलाके में एक विशाल रैली को संबोधित करते हुए केंद्र की मोदी सरकार और BRS पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला है। चुनावी बांड योजना की लिस्ट सामने आने के बाद पता चलता है कि एक कंपनी को सीबीआई द्वारा धमकी दी जाती है और फिर कंपनी करोड़ों रुपए भाजपा को सौंप देती है। उन्होंने आरोप लगाया कि इसके बाद कंपनी को करोड़ों रुपए परियोजनाएं मिलती हैं। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने फरवरी में एक फैसले में चुनावी बांड योजना को असंवैधानिक करार दिया था। rahul gandhi ने हैदराबाद में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला है। हमारी लड़ाई देश का संविधान और लोकतंत्र बचाना है। पीएम 3-4% लोगों के लिए काम करते हैं। उनके पास पैसा, खुफिया एजेंसियां, ईडी हैं, लेकिन हमारे पास सच्चाई और लोगों का प्यार है। उन्होंने दावा किया कि चुनाव आयोग में प्रधानमंत्री के लोग बैठे हुए हैं। तुक्कुगुड़ा जनजतारा सभा के मंच पर एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए rahul gandhi ने यह भी आरोप लगाया कि भारत में हर दिन लगभग 30 किसान आत्महत्या कर रहे हैं। उन्होंने दावा किया कि मोदी ने अमीरों का 16 लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ कर दिया है, जबकि किसानों का एक रुपया भी कर्ज माफ नहीं किया गया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि मोदी सरकार के सत्ता संभालने के बाद देश में करोड़ों लोग गरीब हो गए। कांग्रेस के घोषणा पत्र में उल्लिखित 5 न्याय पर प्रकाश डालते हुए उन्होंने कहा कि अगर वे केंद्र में सत्ता में आए तो किसान न्याय के माध्यम से कृषि ऋण माफ कर दिए जाएंगे और एमएसपी के लिए कानूनी गारंटी दी जाएगी।
సీనియర్ నాయకులు, గౌరవ శాసనసభ్యులు, గౌరవ శాసన మండలి సభ్యులు.
उन्होंने कहा कि उनका घोषणा पत्र भारतीयों की आवाज को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने 30,000 सरकारी पदों पर भर्तियां की हैं और जल्द ही 50,000 और नौकरियां निकाली जाएंगी। मुख्यमंत्री ए revanth reddy, उनके मंत्रिमंडल के सहयोगी और पार्टी के अन्य नेता रैली में शामिल हुए। इस अवसर पर revanth reddy ने आरोप लगाया कि केंद्र में भाजपा नीत राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राजग सरकार ने आंध्र प्रदेश पुनर्गठन कानून में तेलंगाना से किए वादों को लागू नहीं किया। उन्होंने कहा कि भाजपा को उसी तरह हराना चाहिए जैसे कि राज्य में BRS को हराया था। आरोप है कि के चंद्रशेखर राव के नेतृत्व वाली पिछली BRS सरकार ने विपक्षी नेताओं के फोन को अवैध रूप से टैप करके इलेक्ट्रॉनिक डेटा इकट्ठा किया था। इस मामले में कई अधिकारियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। इंटरनेट पर कई न्यूज़ पोर्टल के माध्यम से बताया जा रहा कि राहुल और रेवंत की इस रैली में 10 लाख से ज्यादा लोग शामिल हुए थे।